नमस्कार, मैं राणा यशवंत आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीट रामपुर की। रामपुर जो सबसे ज़्यादा मुस्लिम वोटर वाला संसदीय क्षेत्र है उत्तर प्रदेश में, 50% से ज़्यादा मुस्लिम मतदाता हैं रामपुर में। इसके पहले जो सांसद थे वो देश के पहले शिक्षा मंत्री डॉक्टर अबुल कलाम आज़ाद थे। आज मैं इसका जिक्र इसलिए कर रहा हूं क्योंकि बीजेपी में फिल्म एक्टर और पॉलिटिशियन जया प्रदा शामिल हो गई हैं और वे रामपुर से पार्टी का उम्मीदवार होंगी। दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी ने पहले ही ऐलान कर रखा है कि आजम खान रामपुर से पार्टी के टिकट पर लड़ेंगे। यानी रामपुर संसदीय क्षेत्र में इस बार की लड़ाई जया प्रदा बनाम आजम खान की है। इस लड़ाई को आप अमर सिंह बनाम आजम खान भी कह सकते हैं। जया प्रदा को लेकर आजम खान और अमर सिंह की लड़ाई पुरानी है और दोनों के बीच तलवारें तनी रहती हैं, दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन से हैं। और इस लड़ाई को समझने के लिए मैं आपको 15 साल पहले लेकर चलना चाहता हूं। बात 2004 की है। 2004 में समाजवादी पार्टी ने अमर सिंह की कोशिशों के बूते जया प्रदा को रामपुर में अपना उम्मीदवार बनाया। आजम खान ऐसा चाहते नहीं थे। वे चाहते थे कि उनकी बीवी को समाजवादी पार्टी टिकट दे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जया प्रदा के मुकाबले में नूर बानू थी, कांग्रेस की उम्मीदवार और रामपुर नवाब घराने की। नूर बानो 2004 में जया प्रदा से हार गईं और पहली बार समाजवादी पार्टी के हिस्से में रामपुर सीट आई। इसके बाद जब 2009 के चुनाव होने लगे तो फिर से समाजवादी पार्टी ने जया प्रदा को अपना उम्मीदवार बनाया और इस बात से आजम खान इतने बिफर गए कि उन्होंने पार्टी छोड़ दी। या आप यूँ भी कह सकते हैं कि मुलायम सिंह यादव आजम खान के बयानों से, उनके बर्ताव से इतने उखड़ गए, बिगड़ गए कि उन्होंने आजम खान को पार्टी से निकाल दिया। 2009 का चुनाव भी जया प्रदा जीत गई। लेकिन ये लड़ाई जो थी अमर सिंह बनाम आजम खान, जया प्रदा बनाम आजम खान, वो तीखी होती चली गई और दोनों तरफ से बयान और तंज तेज होते चले गए। 2014 में जया प्रदा बिजनौर से लोकसभा चुनाव लड़ी, समाजवादी पार्टी के टिकट पर नहीं बल्कि आरएलडी के टिकट पर। तब मुलायम सिंह और अमर सिंह के रिश्ते वैसे रहे नहीं थे कि जया प्रदा को समाजवादी पार्टी का टिकट मिलता, लेकिन अमर सिंह ने अजीत सिंह के साथ रिश्ते कुछ यूं गांठ लिए कि बिजनौर से आरएलडी का टिकट उन्होंने जया प्रदा के लिए ले लिया। यह चुनाव जया प्रदा हार गई, मोदी लहर थी।
लेकिन इस बार 2019 के चुनाव से पहले रिश्ते कुछ बदले हुए हैं। अमर सिंह आज की तारीख में बीजेपी के नज़दीक हैं, मोदी के करीब हैं और इसका इनाम ये मिला कि बीजेपी ने जया प्रदा को पार्टी में शामिल करा लिया और उनको रामपुर से अपना उम्मीदवार बनाना तय कर दिया। उधर आजम खान जो डेढ़ साल वनवास भोगने के बाद 2010 दिसंबर में पार्टी में लौटे थे, वो अब पार्टी के उम्मीदवार हैं रामपुर से। यानी 15 साल पुरानी दुश्मनी अब फिर से आमने सामने है। पहले की जितनी भी लड़ाइयाँ थीं उसमें आजम खान सामने नहीं थे, लेकिन इस बार जया प्रदा के मुकाबले में आजम खान हैं, इसलिए ये लड़ाई नाक की लड़ाई है। रामपुर को वैसे आप देखें तो रामपुरी चाकू के लिए यह पूरा ज़िला जाना जाता है, देश भर में फिल्मों में उसका जिक्र होता है, लेकिन रामपुर का चेहरा कभी चमका नहीं, बहुत पिछड़ा हुआ है और ईज़ ऑफ लिविंग जो जीवन स्तर है वो बहुत ही ख़राब है। देश में जिन ज़िलों में बहुत ही ख़राब जीवन स्तर है, हालात जिन ज़िलों के बहुत ख़राब हैं, उनमें से एक रामपुर है, जहां लगातार बेहतरी की बात होती है, विकास की बात होती है। पिछली बार 2014 में जब बीजेपी वहां आई या बीजेपी के सांसद जीत करके आए तो लोगों ने वोट इसी उम्मीद पर दिया था कि यहाँ हालात बेहतर हो जाएंगे। जो मोदी साहब लगातार नारा बुलंद कर रहे हैं कि भ्रष्टाचार मिटाओ, अंधेरगर्दी भगाओ और विकास की रफ्तार को तेज़ करो, उससे रामपुर की तस्वीर तकदीर संवरेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जो नवाब घराना रामपुर का है उसके हिस्से में भी वहाँ की सियासत बहुत लंबे समय तक चली और रामपुर के जो नवाब थे वो 5 बार सांसद वहाँ के रहे। नूर बानो के पति नूर बानो खुद 2 बार सांसद वहाँ से रही। मुख्तार अब्बास नकवी 1998, उन्नीस सौ अट्ठानवे में बीजेपी के सांसद रामपुर से रहे। बड़े-बड़े दिग्गज रामपुर की नुमाइंदगी लोकसभा में कर चुके हैं, लेकिन रामपुर की तस्वीर बदली नहीं। इस बार मुझे नहीं लगता है कि विकास को लेकर के वहाँ लड़ाई होगी या किसी और मसले को लेकर लड़ाई होगी। इस बार जो लड़ाई है वो अमर सिंह जया प्रदा बनाम आजम खान की लड़ाई होगी। ये पूरी तरह से नाक की लड़ाई होगी, आर पार की लड़ाई होगी। खबरों में रामपुर रहेगा, इसलिए भी नहीं कि रामपुर कुछ नया उम्मीद कर रहा है, इसलिए भी नहीं कि रामपुर में जो लोग इस बार उम्मीदवार के तौर पर आए हैं वो कुछ कमाल कर जाएंगे, बल्कि इसलिए कि जो बहुत पुरानी दुश्मनी है दो नेताओं की रामपुर में, इस बार वो एक दूसरे के मुकाबिल हैं।
नतीजा रामपुर की जनता तय करेगी। तब तक हमें और आपको इंतजार करना पड़ेगा। आज बस इतना ही, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपनी राय ज़रूर दें और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन भी लें। नमस्कार।